Hello everyone, welcome to Padh Ke To Dekh. Padh Ke To Dekh में सभी प्यारे प्यारे पढ़ने वाले बच्चों का स्वागत है। ऑब्वियसली चैनल का नाम यही है, तो सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है हमारे चैनल पे। कैसे हो सब लोग? जल्दी से कमेंट सेक्शन में आ जाओ। बहुत टाइम से ना डिमांड चल रही है कि मैम Bihar board चाहिए, मैम Bihar board चाहिए, Bihar board. पिछली वीडियो का क्या भाई, इसका लेक्चर नंबर वन दिया था, उस पर रिस्पॉन्स तो तुम लोगों ने दिया नहीं, तो कैसे पता चलेगा कि भाई तुम लोग डिमांड कर रहे हो। Show some love to our videos, no यार, दिखाओ कि हाँ तुमको जेन्युइनली पढ़ना है। समर कैंप के लिए तो बहुत बढ़िया जोश चल रहा है, बट बाकी सारा क्या, बाकी पढ़ाई भी तो है। तो बच्चों, मेरा नाम है Radhika Sehgal and I am your English educator. English पढ़ाती हूँ। लेक्चर नंबर टू है हमारा, क्या है लेक्चर नंबर टू है Dharam Juddha का, class ninth lecture number two, Dharam Juddha हमारा चैप्टर है, क्लास नाइन्थ के लिए है। टेंथ भी शुरू होगी, टेंशन ना लें, टेंथ भी शुरू होने वाली है। मीनवाइल नाइन्थ का एक चैप्टर हुआ है, टेंथ का भी भेजने वाले हैं। थोड़ा सब्र, इतना सा बस सब्र दिखा दो, दैट्स इट। तो Dharam Juddha जो कहानी है किससे रिलेटेड है? Dharam Juddha जो कहानी है किससे रिलेटेड है बताओ बताओ। Dharam Juddha में जितना हम लोगों ने पढ़ा है उसमें से कुछ याद है? हमारी कहानी है पद्मा की। पद्मा एक लड़की है जिसको अपनी सोसाइटी बिल्कुल नहीं पसंद है। Hates the society where she is born, जहां वो पैदा हुई है। Hates the society where she is born, जहां पर वो पैदा हुई है उस सोसाइटी से नफरत करती है। क्यों? क्योंकि ऑर्थोडॉक्स सोसाइटी है। ऑर्थोडॉक्स सोसाइटी है किसके लिए? वुमेन के लिए, यानी कि रूढ़िवादी सोच है इन लोगों की औरतों के लिए। और पद्मा को ये चीज़ नहीं पसंद है। पद्मा अपने पापा से क्वेश्चन करती है, मम्मी से क्वेश्चन करती है कि लड़की की आइडेंटिटी क्या है, लड़की की आइडेंटिटी क्या है, एक लड़की क्या है, लड़की की आइडेंटिटी क्या है, एक लड़की क्या है। ये सवाल आते हैं उसके जहन में और सही सवाल हैं, कोई गलत चीज़ नहीं है इसमें। ये सवाल उसके जहन में बार बार आते हैं कि आखिरकार लड़की की आइडेंटिटी क्या है। उसकी मम्मा कहते हैं कि बेटा शादी के बाद पता चल जाएगा। किसके बाद? शादी के बाद पता चल जाएगा। तो पद्मा का कहना है कि क्या शादी ही लड़की की आइडेंटिटी बताता है? सवाल तो अच्छा था, क्या शादी ही लड़की की आइडेंटिटी बताता है? नहीं, ऐसा नहीं है। बट हम लोगों ने सोच बना दी है, हमने, हमारे पेरेंट्स ने, हमारे समाज वालों ने, सबने ये सोच बनाई है कि हाँ लड़की की आइडेंटिटी भाई शादी से ही पता चलेगी, वरना लड़की की आइडेंटिटी क्या है।
क्या है नहीं पता। तो इस चीज़ पर पद्मा अपने पेरेंट्स से सवाल पूछती है। इतना हम लोगों ने लेक्चर नंबर वन में पढ़ा था। और मेरी क्लासेस में मैं स्पेसिफिकली कह रही हूँ, मेरी क्लास में क्विज के आगे क्लास होगी, क्विज बाद में नहीं, क्विज पहले होगी, क्योंकि जो पहले पढ़ा है वो याद होगा तभी तो आगे जाओगे। एम आई राइट? मुझे जितना पहले आता है उसका टेस्ट लूंगी तभी तो आगे जाऊंगी, वरना कैसे पता चलेगा कि तुम पढ़ रहे हो, या फिर फोन को आगे रखा है और बस मम्मी को दिखा के मैं पढ़ रहा हूँ। आइए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who is the author of this chapter? ये तो मैंने बताया ही नहीं, बट थंबनेल पर दिख गया होगा, अभी दिखाया था मैंने। Dharam Juddha बड़ा बड़ा लिखा था, उसके नीचे ऑथर का नाम था। क्या है आंसर फर्स्ट क्वेश्चन का? फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बच्चे बता देंगे। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या है फटाफट से सभी बच्चे बताएंगे। Who is the author of this chapter? Second question है, who is the main character of this story? Who is the main character of this story? Who is the main character of this story? Padma, Nima, Padma's father, none of the above. क्या आंसर है जल्दी बता दो थोड़ा सा। Third question, why is Padma irritated? Padma अपने आप से इरिटेटेड है, किससे इरिटेटेड है? पद्मा इरिटेटेड क्यों है? क्यों चिड़चिड़ी हो रखी है? क्यों पद्मा चिड़चिड़ी हो रखी है जल्दी से बताएंगे। शॉर्ट लेक्चर्स हैं यार, इनको जल्दी जल्दी निपटा दो कि चैप्टर्स को तुम्हारा भला है। और फिर एक आध टॉपर हमारे यहाँ से निकल जाएगा, एक आध नहीं तो अलग अलग टॉपर्स हो सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट टॉपर बन जाना, स्टेट टॉपर नहीं तो डिस्ट्रिक्ट टॉपर तो बन सकते हो, स्कूल टॉपर बन सकते हो। टॉपर्स निकालने से मतलब है ना हमको, तो करो जल्दी से मेहनत करो। चलो आंसर्स पर आ जाते हैं। Who is the author of this chapter? Arjun Dev Charan. Arjun Dev Charan. Answer क्या है? सी पार्ट है। Second question, who is the main character of the story? इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर कौन है? पद्मा है। कौन है? पद्मा है। Answer A part. Why is Padma irritated? Because of orthodox society in which she is living. B part.
सो, प्यारे प्यारे भाइयों और बहनों, मेरे तो तीन में से तीन है क्योंकि मुझे तो आता था। तुम्हारे कितने मार्क्स हैं? हाँ, how much did you score? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता दो और थोड़ा एक्टिव होने की कोशिश करो, ऐसे काम नहीं चलने वाला, थोड़ा सा एक्टिव रहो, ठीक है? Be active for a while at least. चलो आ जाते हैं चैप्टर एक्सप्लेनेशन पे। Padma, what about a woman who whose husband is dead? Padma गंदे सवाल पूछने लग गए अपने पेरेंट्स से। अब यार पेरेंट्स को गुस्सा नहीं आएगा जब ऐसे सवाल पूछेगी पद्मा। पद्मा ने पहले बोला कि व्हाट अगर लड़की की शादी ना हो, तो उसके पापा ने डांट दिया। फिर पद्मा पूछती है कि चलो ठीक है शादी करवा दो, बट उसका पति मर जाए, उसका पति मर जाए। मम्मी बोलती है life is hell for her. Mummy बोलती हैं उसके लिए जीवन जहन्नुम बन जाएगा, उसके लिए जीवन जहन्नुम बन जाएगा। पद्मा बोलती दैट्स इनजस्टिस, दैट्स अनफेयर, ये तो न्याय नहीं है, ये तो अन्याय है। इनजस्टिस, ये तो अन्याय है, ये तो जस्टिस नहीं है, दिस इज अन्याय, ऐसा पद्मा ने बोला। माँ, you need not talk of justice and injustice here. Mummy गुस्से में, तू नहीं सिखाएगी हमें, ठीक है, जितनी है ना उतनी रह, तू नहीं बात करेगी यहाँ पर कि न्याय क्या है और अन्याय क्या है, क्या फेयर और क्या अनफेयर है। You are nobody to tell me कि क्या न्याय है और क्या अन्याय है। डांट पड़ेगी उसकी बेचारी की। पद्मा वाई, बट ये अड़ियल है, जिद्दी है पद्मा, क्यों क्यों ना पूछूं। माँ ओवर है, women don't have the right to ask questions. Mummy ने तो भाई स्टेटमेंट ही अलग दे दी कि हमारे यहाँ पर लड़कियों को सवाल पूछने का हक नहीं दिया जाता। No, you don't have a right to ask questions. You कौन? वुमेन। जितनी भी औरतें सवाल नहीं कर सकती। ना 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 ना, बिल्कुल नहीं। Padma, what right do they have then? Padma कहेगी ठीक है, तो औरतों के पास राइट्स क्या हैं, औरतों के पास क्या राइट्स हैं मुझे बता दो। चलो एक राइट गिनवा दो कि औरतों के पास उनके ये हक हैं। Father rights are for equals dear. I don't understand Padma के पेरेंट्स कौन से ज़माने के हैं, और मुझे बहुत गुस्सा चढ़ रहा था जब मैं चैप्टर पढ़ रही थी। पद्मा के पापा ने बोला कि राइट्स ना इक्वल लोगों के होते हैं, मतलब औरतें क्या इक्वल नहीं है भाई? कौन सी सेंचुरी में जी रहे हो? अगर हमारे ऊपर स्पेस में औरतें आदमी जा रहे हैं तो औरतें भी जा रही हैं। कल्पना चावला तो पता नहीं कब चली गई थी। आज के टाइम पे तो मतलब आदमी माउंट एवरेस्ट पे बाद में चढ़ेगा, औरत पहले चढ़ रही है। तो फादर ने पता नहीं क्या सोच के बोला कि राइट्स बेटा इक्वल लोगों के लिए होते हैं। Padma, why is a home considered a place for bargaining? One shouldn't live in such a place.
पद्मा कहती है कि घर होता क्यों है, घर में इतनी बार्गेनिंग क्यों होती है, मतलब कोई तू तू मैं कर रहे हैं, नेगोशिएट कर रहे हैं, मोल तोल कर रहे हैं बातों को, कोई बात नहीं सुनता है। One shouldn't live in such a place, कोई भी इंसान को ऐसे जगह पर नहीं रहना चाहिए जहाँ पर इतनी बार्गेनिंग हो, भेदभाव हो। Father, you will get the same replies to these questions wherever you go. पापा कहते बेटा तू कहीं भी चली जा, तू ये सवाल पूछेगी और तुझे सेम जवाब मिलेंगे, कोई अलग अनोखा जवाब नहीं आएगा। तो कहीं भी चली जा, यही जवाब तुझे मिलने वाले हैं। Father, that's why they say that marriage lends this identity. Lends यानी कि देना। पापा बोल रहे हैं इसीलिए कहा जाता है कि शादी औरत को ये आइडेंटिटी देती है कि वो सवाल कर सके। शादी औरत को वो आइडेंटिटी देती है जो वो डिजर्व करती है। Padma, so if a girl does not get married she has no identity. Padma बोल रही तो पापा मतलब अगर लड़की की शादी ना हो तो उसकी कोई पहचान नहीं है क्या? नहीं है क्या? बताओ कमेंट्स में यार, शो सम एम्पावरमेंट यार, विमेन एम्पावरमेंट के नाम पे कुछ तो लिखो कि है मैम आइडेंटिटी है, हमारी आइडेंटिटी है, हमारी मम्मा की आइडेंटिटी है, दादी की है, है ना? तो लिखो कमेंट सेक्शन में कि हाँ आइडेंटिटी है। Why is it that an unmarried man is venerated and called saint? अब ऐसा क्यों होता है कि एक अनमैरिड आदमी यानी कि अविवाहित आदमी पूजनीय कहलाता है एंड कॉल्ड सेंट, और उसको हम लोग संत बोलते हैं। जिनकी शादी नहीं हुई हम उनको क्या बोलते हैं कि यार ये तो बेचारा कुंवारा रह गया, ये तो आ, क्या है, क्या बोलते हो उसको, ब्रह्म, ब्राह्मण है, नहीं यार हनुमान जी से रिलेटेड कुछ होता है, भूल ही गई, ब्रह्मचारी, ब्रह्मचारी, ये तो ब्रह्मचारी है, ये तो पूजनीय है, इसके तो पैर छूने चाहिए, शादी नहीं की इसने। और लड़की ना करे तो हाय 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 शादी क्यों नहीं की, तौबा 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 तौबा, शादी क्यों नहीं की, आपकी बेटी की शादी क्यों नहीं हो रही, लड़के नहीं मिल रहे, हम देखें। अरे भाई क्यों देखने लड़के, नहीं करनी शादी, नहीं करनी है शादी। बट ये चीज मतलब समझ में है पद्मा के पेरेंट्स को। While an unmarried woman is called immoral and wanton. मतलब यहाँ बात इस कदर तक सीरियस है कि लड़का शादी ना करे तो भाई ब्रह्मचारी है, क्या बढ़िया लड़का है, शादी ही नहीं कर रहा है, खर्चा बचा रहा है, ये तो साधु है, इसके तो पैर छूने चाहिए। और लड़की ना करे तो चरित्रहीन है ये लड़की, इसके लिए रिश्ता नहीं आ रहा, ये आवारा है, ये क्यों नहीं हो रही इसकी शादी। अलग ही लेवल की खुजली होती है लोगों में, भाई इसकी शादी नहीं हो रही, इसके लिए रिश्ता भेजना पड़ेगा। पूरा समाज ठेकेदार बन जाता है कि हमको इस लड़की का रिश्ता करवाना है। एक मतलब ठेकेदार वो होते हैं जो एक असाइनमेंट लेते हैं कि मुझे काम कंप्लीट करवाना है, तो पूरा समाज तैयार हो जाता है, भाई इस लड़की की शादी कराओ। क्यों?
नहीं करनी शादी तो क्या मतलब क्यों नहीं करनी, उसकी मर्जी है ना यार, तुम क्यों पीछे पड़ रहे हो। पद्मा को ये लॉजिक समझ नहीं आ रहा था, पद्मा को ये लॉजिक समझ नहीं आ रहा था कि क्यों करवानी है भाई शादी, और आइडेंटिटी का क्या है, मतलब नहीं करी शादी तो आइडेंटिटी नहीं मिलेगी, ऐसा पद्मा ने सवाल किया। इतने पर ही खत्म हो गया है, इतने पर ही चैप्टर खत्म हो गया है हमारा। अब कोई दिक्कत है तो मुझे कमेंट्स में बता दो। Also I want a favour from you guys कि आप लोग मुझे अपनी बुक की पिक्चर भेज दो, इंग्लिश की बुक की पिक्चर भेज दो जिसमें इंडेक्स भी हो। इंडेक्स चाहिए मुझे, मतलब इन शॉर्ट मुझे आपका सिलेबस चाहिए, क्योंकि मैं ये गूगल से उठा रही हूँ। गूगल पे जो चैप्टर्स हैं जितने हैं मैं वही पढ़ा रही हूँ फिलहाल। So I need your help, आप लोग मुझे भेजो। कहाँ भेजोगे? टेलीग्राम पे ग्रुप है हमारा, टेलीग्राम पे ग्रुप है, Padh Ke To Dekh, Padh Ke To Dekh, ये ग्रुप का नाम है। आप लोग ज्वाइन करें और स्पैम ना करें, स्पैम मत करना। आप लोग यहाँ पर भेज सकते हो मुझे अपनी बुक की पिक्चर, ठीक है। नाइन्थ के बच्चे हों या टेंथ के, मेक श्योर आप लोग भेजें, नहीं तो इंस्टाग्राम पे राधिका डॉट सहगल यहाँ पर भी भेज सकते हो, ठीक है। यहाँ पर भी आप लोग मुझे भेज सकते हो, बट मेक श्योर कि आप लोग भेजें, वरना कोई फ़ायदा नहीं होगा, वरना कोई पॉइंट नहीं है इन चीज़ों को करवाने का, क्योंकि मुझे सिर्फ ऑनलाइन जितना सिलेबस मिलेगा मैं उतना ही करवा पाऊँगी। आपके स्कूल्स में जो है वो आप मुझे बताइए सो that हम लोग उस पर काम कर सकें, ठीक है। चलो आ जाते हैं टेक्स्ट बुक एक्सरसाइज पे, जो कि फिर से बहुत छोटी है, ठीक है, बहुत छोटी है टेक्स्ट बुक एक्सरसाइज, इतना ही चैप्टर था हमारा। फर्स्ट क्वेश्चन है, what was the question that Padma wanted to know from her parents. अब इसके ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है ना वो भी करवाएँगे, बट वो बाद में करवाएँगे। वन शॉट रिविजन्स जब होंगी ना, वन शॉट रिविजन सेशंस, तब करवाऊँगी। वन शॉट सीरीज भी होंगी आपके पास, मैराथन्स भी होंगी, सब कुछ होगा यहाँ पर, ठीक है। एक साल है हमारे पास, इस चैनल को यहाँ से यहाँ लेके जाना है, मेरा एम है कि इस चैनल को यहाँ से यहाँ लेकर जाएं, और मैं अपना एम तुम लोगों के साथ शेयर कर सकती हूँ, है ना हमारा एक कनेक्शन। तो यार अब मैं अकेले तो नहीं कर सकती, दो लोग साथ में मिलके काम करते तो अच्छा होता है। सो आई बिलीव कि तुम लोग शेयर करोगे इस सेशन को सबके साथ, इस चैनल को सबके साथ। Consider consider it as your channel, तुम्हारे लिए बना है, मैं तो बस पढ़ा रही हूँ, देख तो तुम ही रहे हो, तुम ही सजेस्ट करते हो अपने दोस्तों को कि भाई चैनल बढ़िया है, देख ले वीडियोस। तो मेक श्योर कि आप लोग हेल्प करें, ठीक है। चलिए, तो वन शॉट सीरीज में मैं इसके पी वाई क्यूज यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराऊँगी, तब करेंगे, अभी टेक्स्ट बुक एक्सरसाइज ही कर रहे हैं बस। Padma, what was the question that Padma wanted to know from her parents? Padma अपने पेरेंट्स से क्या जानना चाहती थी?
Padma wanted to understand what is the identity of a woman from her parents. वो जानना चाहती थी एक औरत की क्या है आइडेंटिटी, एक औरत की पहचान क्या है। भाई फ्री में कंटेंट मिल रहा है, अभी भी रो रहे हो तो मतलब गलत बात है। अभी भी अगर रो रहे हो ना कि मैम ये भी नहीं हो रहा, ये भी नहीं हो रहा, तो गलत बात है, ठीक है, ध्यान दीजिए। How many brother and sister did the Padma have? यहाँ पर दी हट जाएगा, क्वेश्चन आपकी बुक से ही है तो दी हट जाएगा क्योंकि पद्मा नाम है। भाई बहन कितने थे? नहीं थे। Padma was the only child of her parents, इकलौती थी, सिंगल चाइल्ड भी बोल सकते हैं। She had no brother and sister, उसके पास ना भाई था ना बहन थी, एक इकलौती बेटी थी। Whose life is hell according to Padma's mother? Padma की मम्मा के हिसाब से किसकी जिंदगी बर्बाद है, किसकी जिंदगी नर्क है, किसकी है? According to Padma's mother, life is hell for a woman whose husband is dead. विधवा की जिंदगी, विधवा की जिंदगी नर्क है, विधवा की जिंदगी नर्क है, ठीक है, क्लियर है? ज्यादा तेजी से तो नहीं भाग रही। Next question, what according to Padma is the identity of human race? Padma के हिसाब से ह्यूमन रेस की आइडेंटिटी क्या है? The identity of a woman is the identity of the human race. Padma के अकॉर्डिंग ह्यूमन रेस की आइडेंटिटी क्या है? वुमन है। पद्मा के अकॉर्डिंग वुमन ही ह्यूमन रेस की आइडेंटिटी है। इतना सबको क्लियर है? इतना सब लोगों को क्लियर है तो मेक श्योर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता दें। कोई दिक्कत आए तो वो भी कमेंट्स में बताएँ, क्योंकि दिक्कत क्लियर करना मेरा काम है। और वीडियोस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूला करो। वीडियो देख लेते हो बट ना शेयर करते ना लाइक करते और चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते बहुत सारे बच्चे। कर लिया करो यार, है ना। चलिए, और मेक श्योर कि आप लोग समर वेकेशन की कैंप, समर वेकेशन कैंप की क्लासेस में रेगुलरली आएँ, कुछ नया सीखने को मिल रहा है ले लो, ठीक है। तो मैं समझाया था कि स्किल्स हमेशा काम आते हैं, तो स्किल्स पे काम करो ना बच्चा, स्किल्स पे काम करो। चलिए सेशन को ओवर करते हैं। Bye, take care of yourself. कोई प्रॉब्लम आती है तो बताइएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ध्यान रखिए।